Hello friends, welcome to Aryanacademy. I am Ravi Jain. आज मैं आप लोगों को Quadrilateral और उसके टाइप्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा। इसके अलावा Last video में हम लोगों ने देखा Quadrilateral और Quadrilateral के फोर एंगल्स का टोटल जो 360 होता है उसके बारे में हमने जानकारी ली। अगर आपने वो video ना देखा हो तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी हुई है, आप वहां जाकर उसे देख सकते हैं। Now we are going to see types of quadrilateral. Here some examples are given: parallelogram, rectangle, square, rhombus and kite. हम सबसे पहले पैरेललोग्राम के बारे में जानकारी लेंगे। पैरेललोग्राम के बारे में जानकारी लेने से पहले उसके ही वर्णिंग को हम समझने का प्रयत्न करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं पैरेलल। पैरेललोग्राम में पैरेलल वर्ड का क्या इंपॉर्टेंस है वो देखिए। अगर मैं दो लाइनों को क्या करता हूँ, पैरेलल बनाता हूँ, तो आप क्या देख सकते हैं यहाँ पर कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कैसा है, इक्वल है, और ये कहीं पर भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे अगर हम इन्हें क्या करें, एक्सटेंड करें आगे। मीन्स पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स जो होती हैं वो कैसी होती हैं, पैरेलल होती है। यहाँ पर देखिए ए डी और बी सी ये अपोजिट साइड्स हैं और ये कैसी हैं, पैरेलल हैं। और दूसरी तरफ देखें तो ए बी और सी डी ये दोनों कैसी हैं, अपोजिट हैं, लेकिन कैसी दिख रही हैं, पैरेलल दिख रही हैं। तो हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी पैरेललोग्राम की क्या आएगी, नंबर वन के in parallelogram opposite sides, opposite sides are parallel. Okay, इसी में इसकी दूसरी प्रॉपर्टी दिखेगी कि अगर मान लीजिए A D is equal to five centimetre तो बी सी इक्वल टू भी कितना हो जाएगा, बेसिकली फाइव सेंटीमीटर। अगर मान लीजिए A B equal to four centimetre तो इसका सी डी का आंसर भी क्या रहेगा, four centimetre. Means opposite sides कैसी होती हैं, इसमें इक्वल होती है। तो हमारा दूसरी प्रॉपर्टी क्या होगी, opposite sides are equal. Okay, तो अपोजिट साइड्स अगर इक्वल है और पैरेललोग्राम में पैरेलल, अ, जो अपोजिट साइड्स है वो पैरेलल है, तो सीधी सी बात है इसके जो अपोजिट एंगल्स हैं वो भी कैसे होंगे, इक्वल होंगे। तो ये इसकी थर्ड प्रॉपर्टी रहेगी, opposite angles are equal. Means अगर मानिए कि इसका एंगल ए 110 हो, ओके, तो सी बी कितना रहेगा, 110, बिकॉज ये दोनों एंगल कैसे हैं, अपोजिट हैं, और पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग उसके अपोजिट एंगल्स कैसे होंगे, इक्वल होंगे। थर्ड, इसके एडजेसेंट एंगल, एडजेसेंट एंगल का मतलब होता है ए का एडजेसेंट एंगल बी रहेगा और डी रहेगा। उसी तरह से बी के जो एडजेसेंट एंगल की पेयर रहेगी वो ए से भी बनेगी और सी से, सी के लिए बी और डी और डी के लिए सी और ए। इस तरह से इसके एडजेसेंट एंगल का जो सम है वो कितना, यानी कि प्लस है, वो कितना होगा, 180 होगा। तो adjacent angle Adjacent angles are supplementary, supplementary. Okay, what is the mean of supplementary angle? तो सप्लीमेंट्री एंगल का मतलब होता है कि जिन दो एंगल का टोटल 180 हो, ऐसे एंगल की पेयर को हम क्या कहते हैं, सप्लीमेंट्री एंगल पेयर कहते हैं। तो ये जो थी हमारे सामने चार प्रॉपर्टी, किसकी है ये, पैरेललोग्राम की। First, opposite sides are parallel, opposite sides are equal, opposite angles are equal and adjacent angles are supplementary. Means इन दोनों का टोटल क्या होगा, 180 होगा। क्लियर हो गया इतना। अब बात करते हैं हम रेक्टेंगल की। रेक्टेंगल से तो मोस्ट ऑफ स्टूडेंट क्या है, इंट्रोड्यूस रहते ही हैं, बिकॉज ये हम प्राइमरी लेवल से सीखते हैं। फिर भी इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में हम जानकारी लेंगे। अगर देखने जाएं तो रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स कैसी होती है, पैरेलल होती है और इक्वल होती है। इसके फोर एंगल जो है वो ऑलवेज कितने के होते हैं, 90 डिग्री। यानी यहाँ पर बात करें तो चारों के चार एंगल का टोटल कितना होता है, 90 डिग्री होता है। इसमें भी एडजेसेंट एंगल ओके सप्लीमेंट्री होते हैं, क्योंकि इनका भी टोटल कितना होता है, 180 होता है। मीन्स अगर मैं ले देकर बात करूं तो पूरी की पूरी प्रॉपर्टी ये किसकी फॉलो कर रहा है, यहाँ पर हमारे पैरेललोग्राम की। सिर्फ पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। यहाँ पर चारों एंगल इक्वल है, पर अगर मैं बात करूं कि ये और ये एंगल, ओके, तो ये दोनों एंगल कैसे दिख रहे हैं आप लोगों को, इक्वल दिख रहे हैं, 90 एंड 90। और ये एंगल कैसे दिख रहे हैं, 90 एंड 90। तो अगर मैं ये दो पेयर बनाऊं कि अपोजिट एंगल की ये पेयर, अपोजिट एंगल की ये पेयर, मींस दोनों कैसी हो गई, इक्वल हो गई। क्लियर हुआ इतना सबको? अब मैं क्या कहना चाहता हूं उस पर आता हूं। हम अगर देखें तो रेक्टेंगल जो है वो पैरेललोग्राम की टोटल प्रॉपर्टीज को क्या करता है, फॉलो करता है। सिर्फ डिफरेंस इतना है कि इसमें चारों एंगल जो होते हैं वो 90 के होते हैं और पैरेललोग्राम में वो चीज़ होती नहीं है। तो इससे हमें क्या पता चला, मैं रेक्टेंगल को पैरेललोग्राम बोल सकता हूं, बट पैरेललोग्राम को रेक्टेंगल बोल सकता नहीं हूं। तो ये आपके एमसीक्यू या ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि क्या पैरेललोग्राम रेक्टेंगल है, तो आप क्या कहेंगे, नहीं है। पर अगर ऐसा पूछा जाता है क्या रेक्टेंगल को हम पैरेललोग्राम बोल सकते हैं, तो हम बोल सकते हैं कि रेक्टेंगल जो है वो पैरेललोग्राम है। ओके, तो हम देख सकते हैं कि रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी क्या है। पहली प्रॉपर्टी क्या आएगी, नंबर वन के opposite sides, sides are equal. Okay, second रहेगी आपकी four angles are, four angles are equal, means each 90 degree. Okay, second, uh, third, third property रहेगी adjacent angle, adjacent angle are supplementary angle. Okay, okay, तो हमने देखा कि रेक्टेंगल जो है वो पैरेललोग्राम है, बट पैरेललोग्राम वो रेक्टेंगल नहीं है। इसकी मैंने प्रॉपर आपके सामने एक डिस्कशन रखी हुई है। अब हम बात करेंगे स्क्वायर की। स्क्वायर की अगर मैं बात करूं तो स्क्वायर को अगर मैं ड्रॉ करूं तो हमें पता चलेगा कि स्क्वायर में फोर साइड्स जो होती हैं वो कैसी होती हैं, इक्वल होती हैं। दूसरी चीज़, इसके चारों के चार angle means four angles of square always 90 degree. Third property is that इसके जो डायगोनल्स हैं वो एक दूसरे को 90 डिग्री पर क्या करेंगे, इंटरसेक्ट करेंगे। तो ये मैंने आपको किसका एक्सप्लेनेशन दिया, स्क्वायर का। अब इसको थोड़ा मैं डीपली समझाता हूँ। हम अगर डायग्राम के अकॉर्डिंग देखें तो अगर मैं इसे नाम दूँ W X Y and Z, यहाँ पर हमें क्या देखने मिल रहा है, W X equal to X Y equal to Y Z equal to Z W. Okay, means इसमें फोर साइड्स कैसी होती है, इक्वल होती है। ऑब्वियसली इसके चारों एंगल का मेजरमेंट भी कैसा दिख रहा है हमें, equal, means angle W is equal to angle X equal to Y equal to Z. ये इसकी दो प्रॉपर्टी मैंने आपको अल्फाबेटिकली लिख के बता दी। दूसरा अगर देखें कि इसके डायगोनल्स जो हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं, मीन्स वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो वो मैं कैसे लिखूंगा, W Y perpendicular X Z. तो अल्फाबेटिकली मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब इसको मैं थियरिकली आपको लिखकर बताऊं तो सबसे पहले क्या लिखोगे कि ऑल साइड्स मीन्स के four sides are equal in square. तो इसकी पहली प्रॉपर्टी हम क्या लिखेंगे कि square, okay, all four sides are equal. Okay, second आएगा हमारा all four angles are equal, means each 90 degree. Clear? इसकी थर्ड प्रॉपर्टी जो कि पैरेललोग्राम और स्क्वायर से कैसी रहेगी, डिफरेंट रहेगी, कि इसके डायगोनल्स जो है वो एक दूसरे को क्या करते हैं, 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं। तो diagonals, diagonals intersect At 90 degree. So it is a property of square. अब इसको हम कंपेयर किससे करते हैं? पैरेललोग्राम और रेक्टेंगल से करते हैं। देखिए यहाँ पर अगर मैं देखूं तो डब्ल्यू जेड और एक्स वाई एक दूसरे के पैरेलल है, जो कि इसकी पहली प्रॉपर्टी को क्या करते हैं? सेटिस्फाइड करते हैं। सेकंड, डब्ल्यू और वाई का टोटल यानी कि जो एंगल्स का जो मेजरमेंट है वो कितना है? 90 डिग्री है, और जेड और एक्स का भी 90 डिग्री, मीन्स इसके अपोजिट एंगल्स भी कैसे हैं? ए, अ, 90 डिग्री इक्वल दिख रहे हैं। तीसरी प्रॉपर्टी, इसके एडजेसेंट एंगल का टोटल कितना हो रहा है? अ, 180। ओके, तो तीनों की तीन प्रॉपर्टी ये सेटिस्फाइड कर रहा है। मीन्स स्क्वायर भी क्या होता है? पैरेललोग्राम। ओके, मैं स्क्वायर को रेक्टेंगल भी बोल सकता हूं, क्योंकि देखिए इसमें अपोजिट साइड्स कैसी हैं? इक्वल है, एक दूसरे के पैरेलल है, और एंगल का मेजरमेंट सबका कितना है? 90 90 डिग्री है। तो ये रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी को भी क्या करता है? सेटिस्फाइड करता है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि square is a rectangle, square is a parallelogram, but parallelogram is not a rectangle and square, and rectangle is not a square. Everyone understood it कि स्क्वायर क्या है? स्क्वायर को हम पैरेललोग्राम भी बोल सकते हैं, स्क्वायर को हम रेक्टेंगल भी बोल सकते हैं, लेकिन मैं रेक्टेंगल को स्क्वायर बोल सकता नहीं हूँ, और उसी तरह से पैरेललोग्राम को मैं रेक्टेंगल बोल सकता नहीं हूँ। क्लियर? नाउ अब हम बात करते हैं रोम्बस। रोम्बस को अगर समझने जाएं तो एक सिंपल सी बात है, हमारे पास जो स्क्वायर है उसे थोड़ा सा चांटा मार के हिला दीजिए, देखिए कैसे ये बन गया हमारा रोम्बस। हल्के हाथ से थोड़ा सा मैंने इसे दूर कर दिया तो उसकी थोड़ी सी साइडें क्या हो गई? स्लैंट हो गई। तो ये हमारा क्या है? रोम्बस है। रोम्बस की भी प्रॉपर्टी सेम पैरेललोग्राम जैसी ही है। देखिए कैसे इसमें अपोजिट साइड्स कैसी होती है? इक्वल। पर लेकिन अगर रोम्बस की पूरी पूरी बात करूं तो रोम्बस में फोर साइड्स कैसी होती है? इक्वल। अब ये किसकी प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है? हमारे स्क्वायर की। ओके, सेकंड, इसके भी डायगोनल्स एक दूसरे को क्या करते हैं? 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं। यहाँ पर भी आपने देखा कि इसके जो डायगोनल्स हैं वो एक दूसरे को 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखना, यहाँ और यहाँ इन दो में डायगोनल्स का जो मेजरमेंट होता है वो इक्वल होता है, लेकिन पैरेललोग्राम और रोम्बस में वो इक्वल होता नहीं है। समझ में आया सबको इतना? मैं एक बार फिर से ये प्रॉपर्टी आपके सामने बोल रहा हूँ, रेक्टेंगल और स्क्वायर में डायगोनल्स के मेजरमेंट कैसे होते हैं? इक्वल होते हैं, बट पैरेललोग्राम और रोम्बस में इनका मेजरमेंट इक्वल होता नहीं है। एक डायगोनल छोटा होता है और एक डायगोनल बड़ा होता है। तो अगर मैं रोम्बस की प्रॉपर्टी देखूं तो वो क्या रहेगी? पहली, Four sides are equal. Okay, clear. Now second property, diagonals intersect each other at 90 degree. Okay, third, diagonals are not equal. Okay, but अगर मैं आपको बताऊं पैरेलल, अ, ये रेक्टेंगल और स्क्वायर में डायगोनल्स का मेजरमेंट कैसा होता है, इक्वल। अगर मान लीजिए डब्ल्यू ए वाई की वैल्यू अगर 30 सेंटीमीटर है तो जेड और एक्स की वैल्यू भी कितनी रहेगी, 30 सेंटीमीटर रहेगी। लेकिन यहाँ पर वो चीज़ रहेगी नहीं। सबसे बड़ी बात कि इनके जो डायगोनल्स हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे, तो diagonals are not equal but bisect each other. Okay, bisect करने का मतलब होता है कि जब कोई लाइन दूसरी किसी लाइन को बाइसेक्ट करती है तो उसे दो इक्वल पार्ट में क्या कर देती है, डिवाइड कर देती है। तो इस तरह से रोम्बस की प्रॉपर्टी क्या आएगी आपकी कि number one, four sides are equal, diagonal intersect each other at 90 degree, diagonals are not equal but bisect each other. Okay, clear. Now हमने देखा पैरेललोग्राम, रेक्टेंगल, स्क्वायर और रोम्बस। नाउ अब मैं आप लोगों को काइट के बारे में बताऊंगा। काइट को बताने के साथ-साथ एक टाइप और है जिसे हम ट्रेपेजियम बोलते हैं, उसकी भी जानकारी मैं आपको दूंगा। आइए सबसे पहले बात करते हैं हम काइट की। एक्चुअली काइट है क्या? काइट मीन्स पतंग शेप, जो कि आप उत्तरायण पे क्या करते रहते हैं, उड़ाते रहते हैं। देखते हैं क्या है काइट। अगर मैं डायग्राम की बात करूं तो ये जो है वो काइट का डायग्राम है। अगर इस डायग्राम को हम देखेंगे तो इसके जो एडजेसेंट साइड है वो कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। दूसरा कि इसमें डायगोनल जब हम बनाते हैं तो वो एक दूसरे को 90 डिग्री पर क्या करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं। Everyone understood it, what is the mean of kite. Kite में आपकी दो मेन प्रॉपर्टीज जो हैं वो क्या रहेंगी, नंबर वन कि adjacent side, adjacent sides are equal. Okay, ये इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी है। मींस अगर मान लीजिए 7 सेंटीमीटर है तो ये भी कितनी रहेगी, 7 सेंटीमीटर। अगर ये 11 सेंटीमीटर है तो ये भी कितनी रहेगी, 11 सेंटीमीटर। दूसरा, इसके डायगोनल्स जो हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं। तो ये जो दो प्रॉपर्टी है वो किसकी है, आपकी काइट की है। पहली क्या है आपकी, एडजेसेंट साइड्स आर इक्वल, और सेकंड है diagonals diagonals intersect at 90 degree. Okay, और एक टाइप मैंने आपको बताया है ट्रेपेजियम। ट्रेपेजियम बहुत इजी है, देखते हैं कैसे कि ट्रेपेजियम में अगर डायग्राम बनाते हैं तो ये आपका जो है वो ट्रेपेजियम कहलाएगा। ट्रेपेजियम की अगर बात करूं, अगर मैं इसका नाम दूं M N O and P, तो आप देखेंगे कि इसमें एक पेयर जो है अपोजिट साइड्स की वो कैसी होती है, पैरेलल होती है, और जो दूसरी साइड है, ओके, जो दूसरी साइड की पेयर्स हैं वो कैसी है, नॉन पैरेलल होती है। तो यही इसी की खास बात है कि सबसे अच्छी बात कि पहला कि one pair of sides are parallel और एक कैसी होती है, नॉन पैरेलल। तो अगर मैं आपके सामने बात करूं तो काइट को छोड़कर बाकी सारे के सारे टाइप्स जो दिख रहे हैं वो क्या कहलाएंगे, ट्रेपेजियम कहलाएंगे। क्योंकि ट्रेपेजियम का डिफाइन यही बोलता है कि अगर किसी Quadrilateral में कोई एक पेयर अपोजिट साइड्स की कोई भी एक पेयर कैसी हो, पैरेलल हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, ट्रेपेजियम। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसमें ये साइड देखिए पैरेलल दिख रही है, ये दिख रही है, यहाँ पर ये दिख रही है और यहाँ पर ये। तो सारे के सारे यानी पैरेललोग्राम ट्रेपेजियम है, रेक्टेंगल ट्रेपेजियम है, स्क्वायर ट्रेपेजियम है, रोम्बस ट्रेपेजियम है, but trapezium is not parallelogram, rectangle, square and rhombus, because इनकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो डिफरेंट है। ओके, सो आप लोगों को आज टाइप्स ऑफ Quadrilateral बहुत अच्छी तरह से समझ में भी आ गया होगा, और मैं चाहता हूं कि सारे स्टूडेंट्स इन प्रॉपर्टीज़ का एक नोट्स बना के उसे अपने पास रख लें। ओके, अब नए जो अब वीडियोस मेरे आएंगे वो इंग्लिश ग्रामर के कुछ वीडियोस मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट करूंगा। ओके।